प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जगत्व प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हूग गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी आज प्रभु ने फिर से एक मौका दिया मैं प्रभु का शुक्र गुजार हूँ हम पिछले दो हफ्तों से प्रभु के वचन की व्याख्या के बारे में चर्चा कर रहे थे और प्रभु के वचन से ही हमने देखा कि प्रभु के वचन की सही सही व्याख्या बहुत जरूरी है क्योंकि संसार में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो प्रभु के वचन की गलत व्याख्या करते हैं उत्पती में जो मनिश ने जो पहला पाप किया उस पाप के प्रती मनिश को आकरशित करने और उसको पाप में गिराने के लिए शैطन ने या सर्प ने गलत व्याख्या का सहारा लिया जिसका मतलब यह है कि मनिष्रिकी स्रिष्टी के समय से प्रभू के वचन के गलत व्याख्या होती रही है और प्रभू के बच्चे आदम और हव्वा तो प्रभू को मुखा मुख जानते थे वो लोग भी उस पाप में गर गए तो यदि आदम और हव्वा जो परमेश्वर को फेस टू फेस देखते थे बे लोग प्रभू के वचन की गलत व्याख्या के कारण पाप में गर गए तो मैं और आप जो आदम और हवा से 6000 से अधिक साल बाद इस पृत्वी पर जी रहे हैं हमसे तो गल्ती और अधिक हो सकती है इसलिए प्रभु के वचन की सही व्याख्या बहुत जरूरी है एक गलत फहमी जो बहुत लोगों में हैं और एक गलत फहमी जिसे बहुत सारे लोग फैलाते हैं वो यह है कि प्रभु के वचन की व्याख्या बहुत कठिन बात है आपको Bible School जाके पढ़ना होगा, बहुत अतिविशा लाइबरी होनी चाहिए, कमेंटरीस होनी चाहिए, तभी आप रभु के वचन की व्याख्या कर सकते हैं, यह गलत है, मैं बार-बार याद दिलाना चाहता हूँ कि यह गलत है, यदि कोई Bible School जा पाता है तो अच्छी बात ह उसके लिए, लेकिन वो सबके लिए जरूरी नहीं है, यदि किसी के पास कमेंटरीस हैं, लाइबरर ये अच्छी बात है, लेकिन सबके लिए जरूरी नहीं है, प्रभु ने अपना वचन इस तरीके से लिखवाया है, कि प्रभु के बच्चे, प्रभु के वचन को पढ़ कर उसमें उनके लिए जो जरूरी बाते हैं उसे आसानी से समझ सके हो सकता है ऐसी दो चार बाते हो जिनका समझना कठिन है लेकिन याद रखिए कि बीमार व्यक्ति हर एक स्पेशलिस्ट की और नहीं दोड़ता है बीमार व्यक्ति सामने तया एक जनरल फिजिशन के पास जाता है क्योंकि एक जनरल फिजिशन अधिकतर रोगों के लिए परियाप्त होता है इसी तरह से प्रभू के वचन की जो मुख्ये बाते हैं उनको स्पष्ट तया समझने और उनके द्वारा अपने जीवन में अनगरह पाने के लिए कोई भी व्यक्ति कोशिश कर सकता है और प्रभू उसको अपना वचन जरूर देंगे ये बात मैं आज आरंब में ही कहना चाहता हूं तो आप पूछेंगे कि ब्रदर एदि ऐसा है तो मैं प्रभू के वचन के अध्यान के लिए मैं क्या कर सकता हूं प्रभू के वचन के लिए नंबर वन थोड़ी से तयारी करनी होगी तयारी से मेरा मतलब यह नहीं कि बाइबल स्कुल जाना होगा कमेंटरी खरीदनी होगी जी नहीं तयारी यह है कि जहां तक हो सके आपके पास अपने स्वय aware की बाइबल हो स्वायम का बाइबल हो जो आजकल कोई बड़ी बात नहीं है मैं जब 15 साल का था ये आज से आदी शताब्दी पहले की बात मैं सुना रहा हूँ उस समय मैंने अपने फादर से रोक कर बिंती की कि अब मेरा बप्तिसमा भी हो गया है मुझे एक बाइबल दिला दी जो समय बाइबल्स इतने महंगे होते थे कि सामान्यत है एक परिवार में एक बाइबल की एक कॉपी होती थी दिखारनैंटेटी जब उनने देख़ा कि मेरे दिल में इतनी इतना इतनी इच्छा है तब उनने एक Bible मुझे दिल वाया आज प्रकार के Bible प्रांस लेशन रखे हुए हैं तो आज जो भी व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्यान करना चाहता है उसके पास अपने स्वयम का बाइबल होना कोई बड़ी बात नहीं है इसलिए जो भी व्यक्ति प्रभु के वचन के अध्यान के प्रति कंवेर है उसके पास अपनी बाइबल होनी चाहिए जिस पर वो बड़े आराम से बिना किसी दूसरों के रोक टोक के निशान लगा सकता है निशान इसलिए लगा सके क्योंकि जब प्रभू का वचन हम से बोलता है और पवित्रात्मा जब हमको प्रकाश देते हैं तब ये जरूरी हो जाता है कि प्रभू के कुछ वचनों को विशेश रूप से चिन हित किया जाए या उन पर चिन लगाया जाए नमबर वन एक बाइबल नमबर दो कम से कम एक बाइबल एक से ज़्यादा हो बहुत अच्छी बात है क्यों वो मैं बाद मैं बताऊंगा कम से कम एक डाइरी मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि जब मैंने आज से पचास साल पहले पचास ने बाइबल आध्यान तो मैंने लगबख 55 साल पहले आरम कर दिया था उस समय डाइरी बहुत महंगी चीज़ें होती थी आज डाइरी एक बहुत आम चीज़ है हम में से कोई भी व्यक्ती बड़े आराम से डाइरी खरीच सकता है डाइरी स्थोक में मिलती हैं आजकल एक बाइबल एक डाइरी एक पैन बस तैयारी का पहला स्टेज हो गया दूसरा स्टेज यह है यह प्रण कर लीजिए कि साल में कम से कम एक बार संपूर्ण बाइबल पढ़ेंगे आप कहेंगे आप शैद दो अबजेक्शन या दो प्रश्न आपके मन में आ सकते हैं ब्रदर भाइबल का एक पोर्शन स्टडी करना है संपूर्ण बाइबल पढ़ने की क्या ज़रूरत अच्छा प्रश्न है दूसरा प्रश्न ही हो सकता है संपूर्न बाइबल एक साल में क्या कह रहे हैं ब्रदर कैसे अन्हूनी कि आप बात कर रहे हैं इस पूरे ग्रंथ को साल भर में एक बार कौन पड़ सकता है आज जिन भाई जॉंसन ने प्रार्थना में हमारी अग्वाई की उनको अच्छा नहीं लगेगा कि मैं बात पॉब्लिक में बता रहा हूं लेकिन यदि एक व्यक्ति ने हमारे सामने नमूना रखा है तो सब और नए नियम को शैद चार बार पड़ा और भजन सहिता को पता ने कितनी बार कंप्लीट पड़ा एक व्यक्ति जो नौकरी शुदा है जिसके उपर पचास जिम्मेदारियां है यदि वो एक साल में इतना कर सकता है तो कोई भी कर सकता है मैं यह नहीं कह रहा है कि पुरान ने नियम एक बार पड़ें ने नियम एक बार पड़ें कम से कम जो बिल्कुल संभव है क्योंकि यदि कोई व्यक्ति प्रती दिन पंद्र मिनिट प्रभू का वचन पड़ता है तो साल पर में कंप्लीट बाइबल पड़ सकेगा यह बहुत सारे अनुसंधानों से तो अखबार पड़ने में लगा देते हैं उससे ज्यादा व्यर्त बातशित करने में लगा देते हैं उससे ज्यादा समय WhatsApp पे बिता देते हैं WhatsApp का जो latest जो हिसाब है जो latest अनुसंधान है उसके अनुसार काफी सारे भारती लोग 60 प्रतिशत से अधिक भारती लोग प्रती दिन एक से लेकर चार गहंटे तक WhatsApp को देते हैं बहुत सारी बहनों को मैं जानता हूं जो सुबा आख खोलती है तो WhatsApp को देखके खोलती है और रात को लेटती है तो WhatsApp को देखकर लेटती है और दिन भर जो समय है खाना को पकाते समय भी WhatsApp बातरूम जाते समय भी WhatsApp लैटरिन जाते समय भी WhatsApp दुनिया भर का कचरा इखटा करने के लिए कितना समय हम देते हैं प्रती दिन यदि हम पूर्ण ध्यान के साथ 15 मिनित प्रभु का वचन पड़ें साल बर में खतम हो जाएगा दूसरा तरीका ये है प्रती दिन यदि तीन अध्याय पड़ें और संडे के दिन पांच अध्याय पड़ें तो संपूर्ण बाइबल समाप्त हो सकता ह आप कहेंगे फिर भी बड़ा बड़ा बोरिंग काम है, कोई चीच बोरिंग है या नहीं है वो इस पर डिपेंड करता है कि आपकी रूची उसमें कितनी है, रूची पर डिपेंड करता है, तो पहले रूची होनी चाहिए, उसके बाद उत्सा आएगा, और जब उत्सा तब आप रीडिंग कर सकेंगे तो इसलिए आप में आपका जो दूसरा प्रशन है कि ब्रदर साल भर में कोई कैसे पढ़ सकता है मैं आपको बताना चाहता हूं कि साल भर में एक से अधिक बार प्रभु का वचन पढ़ा जा सकता है हैं हमारे बीच में कई व्यस्त लोग जो नौकरी शुदा लोग है जिन्होंने ये सिद्ध कर दिया है कि एक से अधिक बार पढ़ा जा सकता है इसलिए साल भर में कम से कम एक बार पढ़ें दूसरा प्रशन जो आप पूछेंगे वो यह है कि ब्रदर इसकी क्या जरूरत है बिल्कुल सही बात है मान लीजिए कि आप एक टैक्सी ड्राइवर हैं जिस शहर में आप टैक्सी या ओटो रिक्षा या कार या जो कुछ चलाते हैं या मान के चलिए कि आप पोस्ट मैन है जिस इलाके में आप डाक बांटते हैं जब तक उस पूरे इलाके को आप ना जाने तब तक आप अपने गंतवी स्थान पर डेस्टिनेशन पर नहीं पहुँच सकते हैं मान लीजिए कोई आपकी टैक्सी पर बैठा और उसने का कि लकड़ खाना ले चलो और आप पूछेंगे कि लकड़ खाना मैंने तो जिंदगी में कभी सुना ही नहीं है यदि मैं आपकी गाड़ी में बैठा हूँ और आप कह रहे हैं कि लकड़ खाना तो कभी सुना ही नहीं है तो मैं कहूंगा कि अरे भाईया रहने दो मैं आपकी गाड़ी से उतर के खास करें यदि हाथ में सरफ एक सूट केस हो तो दुआ सलाम करने के बाद किसी और ठानंद विलारी और सबसे पूछ रहे कि आनंद विला कहां है अनों को भी अपने काम है कि कैसे आपको दिश्शा बताएगा इसी तरह से जब हम प्रभू के वचन का अध्यान करते हैं तब प्रभू के वचन का हर लिगRI प्रभु के वचन के अन्नी हिस्सों पर निर्भार करता है जब प्रभु ईशु को लेकर उसके माबाप पहली बार मंदिर गए तो वो जो घटना बताई गई है वो लेविय व्यवस्था और व्यवस्था विवरेंट पर डिपन करता है प्रभु को देखकर वहाँ एक महाभक्त था शिमोन शिमोन ने कहा है प्रभु आज मैंने आपका उद्धार देखा है उद्धार तो एक प्रक्रिया है एक व्यक्ति नहीं है तो क्यों शिमोन ने कहा कि आज मैंने आपका उद्धार देखा उसको एदी सही सही समझना है पुराने नियां स्टडी करना पड़ेगा ना केवल उत्पति से लेकर व्यवस्था विवरेंड से परिचित होना जरूरी है यहा की पुस्तक से भी परिचित होना जरूरी है और जो व्यक्ति परिचित होगा वो जब पढ़ेगा कि शिमोन ने कहा है प्रभू आज मैंने आपके उद्धार को देखा तुरंत वो समझ जाएगा कि इसका मतलत क्या है इसके लिए किसी बाइबिल स्कूल जाने की जरूरत इसके लिए किसी कमेंटरी की जरूरत नहीं है प्रभू के वचन से यदि आपका परिचे हो तो प्रभू के वचन में बहुत सारी बातें जो कही गई हैं वो आप आराम से समझ सकेंगे इतना ही नहीं जब प्रभू के वचन की हम व्याख्या करते हैं तब प्रभू के वचन से हमारा जितना परिचे होगा प्रभू के वच को समझना उतना ही आसान हो जाएगा इन बातों को मन में रखकर ये तो तैयारी हो गई तैयारी के लिए डायरी बाइबल डायरी पेंसिल वगरा ले लिए और उसके साथ साथ बाइबल को शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ने का ठान लीजे इतनी तैयारी के बाद हम समय के बाद मैं आपको बताऊंगा कि मुझ जैसा और गंभीर विद्यार्थी डायरी के अलावा क्या क्या यूज करता है दो चार और चीजें हैं जो हमारी मदद कर सकती हैं लेकिन मैं एक बात बता दूं कोई व्यक्ति साइकल चलाता है तो दूसरों के साथ रेस करने से प ब्रेक कैसे लगाए और कैसे ना लगाए क्योंकि हम जानते हैं कि एक particular speed से ज़्यादा जब गाड़ी जा रही है तब यदिए आप आगे का ब्रेक पहले लगा देते हैं तो गाड़ी पलट सकती है तो पहले संदुलन सीखना होगा पहले ब्रेक लगाना सीखना होगा उसके गाड़ी को अब तेजी से चला सकते हैं और जब तेजी से चलाना सीख लेंगे उसके बाद किसी के साथ रेस लगा सकते हैं इसी तरह से प्रभू के वचन के अध्यान के लिए मैं जो मेथर्ड यूज करता हूँ जब उनको भी बताऊंगा तो उसके पहले लेकिन जो इंट्र आख्या के लिए तीन मोटे नियम है इसमें से पहले नियम यह है कि किसी भी विशे के अध्यान के लिए उस विशे पर प्रभू का वचन जो कहता है वो सब देखो सिर्फ एक पद के आधार पर कोई निरने ना लो आप कहेंगे ब्रदर यह तो बड़ी कठिन बात है जी बि कठिन उसके लिए है जो मेहनत करने को तयार नहीं है प्रभू के वचन में हम देखते हैं आलसी कहता है कि रास्ते में शेर है रास्ते में तमाम भीड चल रही उनको कोई शेर नहीं दिख रहा है आलसी कहता है कि भईया शेर है इसलिए मैं नहीं जाओंगा उसी तरह से जो प्रभु के वचन को आदी से लेकर आन्त तक पढ़ने के लिए ही तयार नहीं है उसके लिए तो सब कुछ कठिन होगा लेकिन जो व्यक्ति आदी से लेकर अंत तक प्रभु के वचन को नियमित रूप से पढ़ने के लिए तयार है उसके लिए प्रभु के वचन का अधियान कठिन नहीं है क्योंकि जैसे ही कोई मानली जो उद्धार से सम्मदित कोई पद आता है यदि वो उसको डायरी में नोट कर लेता है तो आगे फिर से उद्धार के बारे में जो आएगा उसको भी यहां नोट करता चला जाएगा तो उद्धार के बारे में प्रभु के वचन में जो कुछ कहा गया है वो सब उसकी जानकरी में आ जाएगा तो इसलिए पहला सिध्धान्त यह है या पहले नियम सही कहा जाए तो प्रभू के वचन की व्याख्या के लिए पहला नियम यह है कि किसी भी विशे का अध्यान करें तो उस विशे के बारे में प्रभू के वचन में हर जगे जो कुछ कहा गया है उन सब का अध्यान करें और अपती बहुत आसान हो गया है लेकिन उसके बारे में बताने से पहले प्रबु के वच्छन से ही मैं एक उदाहरण आपके सामने रखना चाहता हूँ प्रेरितों के काम, Acts of the Apostles, प्रेरितों के काम सत्रहवे अध्याय में हम प्रबु के दासों के बारे में देखते हैं खास कर पौलुस के बारे में कि सबत के दिन यहुदियों के आरादनाले में जाकर प्रबु का वच्छन पढ़कर उनसे प्रबु के वच्छन के बारे में बताने लगे वहाँ बड़ा उधम हुआ नाटक हुआ और उन्हेंने क्या कि वहाँ जो भाई लोग थे उन्हेंने का कि तुम लोग वह जीवन खत्रे से खाली नहीं है तुम लोग यहां से किसी और शहर चले जाओ दस्वे पद में हम देखते हैं जब यह नाटक हुआ प्रेरितों 17 कदस भाईयों ने तुरंत राथ ही राथ पॉलूस और सीलास को बिरिया में भेज दिया और वे वहां पहुँचकर यहुदियों के आराद नाले में गए यह लोग अच्छा पहला जो नाटक हुआ था जगड़ा टंटा वो थिसलूनिके में हुआ था अब वो लोग बिरिया में है बिरिया की लोगों के बारे में प्रभू का वचन मैं नहीं प्रभु का वचन, पवित्रात्मा कहते हैं, ये लोग थिसलुनिके के यहुदियों से भले थे, हिंदी में भला सुनके कुछ क्लियर नहीं होता है, मूल भाष्षा का कहना है कि ये लोग यहुदियों से थिसलुनिकी के यहुदियों से श्रेश्ट थे, और उन्हेंने बड़ लालसा से वचन ग्रहन किया जो पावलो सुन को बताते थे खतम नहीं हुआ और प्रती दिन पवित्र शास्त्रों में धूंडते रहे कि बातें यो है की नहीं बेरिया के यहूदियों को जब प्रभु का वचन सुनाया गया तब बेरिया के जो यहूदी थे वे तिसलूनिके के यहूदियों से ज़्यादा श्रेष्ट इसलिए थे कि वे जानते थे कि कोई भी बात सुनो किसी भी विशे पर सुनो तो पवित्र शास्त्र में जाकर उसकी जाच करो, यहाँ पवित्र शास्त्रों में इसलिए लिखा हुआ है कि उस समय बाइबल एक वाल्यूम में उपलब्द नहीं था, बाइबल एक वाल्यूम में जिल्द जो बांदा गया ये दूसरी शताबदी के आखर में था, तब तक पेपर उपलब्द नहीं था, दूसरी शताबदी के आखर में और तीसरी शताबदी में जब चीन से पेपर मद्यपूर में जाने लगा, और उसके अलावा मद्यपूर में बहुत ही पतले पतले जैसे तबले के ओपर चड़ाये जाता है, या ड्रम पर जो चमड़ा होता है, वैसे पतले चमड़े का विश्कार अगरी संपूर्ण बाइबल की पुस्तकों को एक साथ एक वॉल्लीम में बांधा गया, और जब एक साथ एक वॉल्लीम में बांधा गया, तो उसका वज़न दस-दस किलो हुआ करता था, ये बात मैं आपको बता दूँ, आज आदा किलो का बाइबल लेके हम जो फिरते हैं मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, इस मेरे आपके हिंदुस्तान में, आज से 50 साल पहले हिंदी, मराथी, उर्दू या अन्य भारती भाषाओं में बाइबल का वजन 2.5 किलो हुआ करता था, आप में से कई को याद होगा वो बाइबल आपने अपने घर में देखे मेरे परदादा जी के समय, ये आज से 120 साल पहले की बात बता रहा हूं, मैंने देखा अपने परदादा को, परदादा जी के समय में बाइबल इतने भारी होते थे कि वो लोग बाइबल को एक कपड़े में बांत के, कंधे पर रखके, घर से चर्च ले जाते थे, इस तरह स पर रखके, एक हाठ उसके उपर रखके, वो लोग सड़क पर चलते थे, और जब वजन से ठक जाते थे तो उस कंधे से उठाके, अगले कंधे पर रखते थे, इस तरह से घर से चर्च और चर्च से घर बाइबल ले जाते थे, तो आज से 100 साल पहले ये स्थिती थी, तो मैं याद दिलाना चाहता हूँ आज दोसो इसवी में जब पहली बार बाइबल की 66 पुस्तके एक साथ जिल्द में बांदी गई तब 10-15 किलो हुआ करता था लेकिन पहली शताबदी में जहां ये बेरिया के विश्वासी लोग थे वहां पर बाइबल को एक जिल्द में बांदा नहीं जा सकता था क्योंकि वो मोटे चमड़े पर लिखा जाता था और उत्पती से लेकर लेविये वियवस्ता का वजन वो चमड़े की टाट पटी का वजन वही 50 किलो के करीब हुआ करता था तो संपूर्ण बाइबल को तो आप एक जिल्द में बांदी नहीं सकते हैं इसलिए यहां लिखा है कि पवित्र शास्त्रों में क्योंकि ये जो पुरैने नियम की 49 किताबे हैं ये 5 ये 6 बड़ी बड़ी पतंग के पतंग का धागा जैसे चर्खियों पर बांदा जाता है इस तरह से भारी भरकम चर्खियों पर बांद कर रखा जाता था इसलिए उनको बहु एचन में कहा जाता था तो पहले एक में देखा, फिर दूसरे में देखा, फिर तीसरे में देखा, इस तरह से देखते थे. लेकिन ये इननों ने जो कारिक किया, पवित्रातमा ने उसका जो अनुमोधन यहां पर प्रेरितों के काम 17 में अध्याय के 10 और 11 पद में किया है, खासकर 11 में जो अनुमोदन किया है, यह हमें ये बात बताता है कि जब प्रभू के वचन से कोई एक विशे हम सुनते हैं, तो बाइबल की सबी पुस्तकों में जाच कर देखें कि ये बातें ऐसी ही हैं या नहीं हैं बेरिया के विश्वासियों के पास पुराइन नियम की 49 पुस्तके थी, आज हमारे पास बाइबल चूंकी AD 70 के आसपास, बाइबल की आखरी पुस्तक की रचना हो गई थी, इस कारण AD या 2070 के बाद पुस्तकों की संखिया 66 हो गई है, और पवितरात्मा ने बेरिया के विश्वासियों का जो अनुमोदन किया था, उसके आधार पर हमें ये बात समझनी चाहिए, कि प्रभू के वचन की व्याख का पहला नियम, किसी भी विशे का अध्यान करते हो, तो उस विशे पर प्रभू के वचन में आधी से लेकर आंत तक क्या कहा गया है, इसको भी देखो, ये प्रथम नियम है, और सबसे महतुपूर्ण नियम है, कि प्रभू का वचन किसी विशे पर जो कुछ बोलता है, उन सब का अध्यान करो, मेरे बच्पन में ये सब बहुत कठिन काम था, लेकिन आज बहुत आसान काम हो गया है, आज जो अंग्रेजी बाइबल का उपयोग करते हैं, उनके लिए कंकोर्डेंस, ये डिशनरी नुमा पुस्तके होती है, उसमें आप एक शब्द निकाल जैसे उद्धार, तो उद्धार से उद्धार शब्द जिन जिन पदों में आया है, उसकी पूरी लिस्ट वहाँ है, पाप, निकाल लीजे तो पाप शब्द यहां भी प्रभु के वचन में उसकी पूरी लिस्ट है, आज कंकोर्डेंस, अंग्रेजी में तो कई सारे एडि मलियालम भाषा में उपलब्द है, और ऐसा मेरे अनुमान है कि आपकी भाषा में भी उपलब्द होगा, आप में से जो लोग कंप्यूटर का उपयोग करते हैं, उनके लिए ती और भी आसान बात है क्योंकि कंप्यूटर पर अनेक कंकॉर्डेंस है, जहां जाके आप शब पुत्र दे दिया, तो एकलोता पुत्र इसका क्या मतलब है, प्रभु ईशु को क्यों एकलोता पुत्र कहा गया है, इसका क्या मतलब है, यह यदि जानना हो तो कंप्यूटर पर कंकॉर्डेंस जाचिए, और आप देखेंगे कि यह जो एकलोता पुत्र जो पद है, यह जो तो फ्रेज है यह तो पुराने नियम से चला आ रहा है और जब आप उसका अध्यान करेंगे तब आप दातों तली उंगले लगा दबा देंगे कि अच्छा आज तक नहीं मालूम था कि प्रभू ईशु को एकलोता पुत्र क्यों कहा जाता है लेकिन जब प्रभू के वचन में जहां जहां इसका उपयोग हुआ है उन सब के आपस में तुलना करते हैं जैसे बरिया के विश्वासियों ने तुलना की थी पैसा तुलना करते हैं तो एक colleges में या schools में पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं जहां बहुत सारे Muslim मित्र हैं तो Muslim मित्र तो रोकाटो की करते ही हैं कि ईश्वर की पत्नी कौन है जिससे कि ईश्वर का पुत्र पैदा हो यह तो एक ऐसा प्रेशन है जो पूछ के वो लोग नाक में दम कर देते हैं दो प्रेशन है जो उनके पास है जो राम बान और शदी के समान जिसका वो प्रयोग करते हैं नंबर वन परमेश्वर की एक धन एक धन एक तो तीन होता है और आप कहरें कि एक है इन सब का उत्तर प्रभु के वचन में है तो जब आप प्रभु के वचन को तुलिनात्मक रूप से अध्यान करेंगे तब ये बातें स्पष्ठ हो जाएंगे आप पूछेंगे ब्रदर जाते जाते ये जरा बता जा तो प्रभु के वचन की व्याख्या का पहला नियम यह हुआ कि एक स्टेटमेंट यदि हम अध्यान कर रहे हैं तो उससे संबंदित बागी सारे स्टेटमेंट देखें तो उसके लिए कंकॉर्डेंस ले लीजिए यह सर्वोतम बात है और यदि आपके पास कंकॉर्डेंस ना अध्यान आर्म किया था तब ऐसी कोई चीज होती नहीं थी तो मुझे मेरे अध्यापक ने बता दिया था संड़े स्कूल अध्यापक ने और मैंने प्रंड कर लिया था कि ऐसा ही करूंगा पजमेश्वर का पुत्र या एक लौता पुत्र तो उन्हें ने कहा कि अपनी डायरी में एक पन्ना खुल लो उसके उपर तुमने जो पद देखा है एक लौता पुत्र नोट करो उस पन्ने को खाली छोड़ दो पड़े रहने दो बाद में जब कोई और पद पड़ोगे जहां फिर से एक लौता पुत्र या पहलोठा शब्द आया नोट करो उन्हेंने कहा जॉणसन जल्द बाजी मत करो जल्दी का काम अच्छा नहीं होता है कोई व्यक्ति कितनी भी जल्दी करे खीर बनाने में जितना समय लगता है उतना समय लगेगा इंस्टेंट खीर जैसी कोई चीज नहीं है फैक्टरी से तयार इंस्टेंट खीर यदी उपलब्द भी हो जाए तो वो इंस्टेंट नहीं है बड़े लंबी प्रक्रिया के द्वारा उसको फैक्टरी में तयार किया तब आपको इंस्टेंट लग रहा है लेकिन वो खीर दरसल इंस्टेंट नहीं है उसी तरह से मेरे संडे स्कुल अध्यापक ने मुझे बात बताई थी कि कोई चीज प्रभु के वचन के अध्यान में क नोट करता जाता था इस तरह से जब प्रभु का वचन आप आधी से लेकर आनत तक पढ़ लेते हैं तब पहले राउंड में ही आपको जो जो विशे आप देख रहे हैं उन पर लगबग सारे पद मिल जाते हैं सेकंड राउंड में तो पूर्न रूप से मिल जाता है उसके प्रभु का वचन समझ सकता हूं तो उसका मतलब है कि मैंने आज से पहले प्रभु का वचन समझने की कोशिश नहीं की मेरी प्रीब भाई और बेहनों हम ऐसे बहुत सारे लोग ऐसी अवस्था में हैं जब हम प्रभु के वचन को सीखने का कॉंट्रैक्ट दूसरों को दे देते हैं आजकल तो कॉंट्रैक्ट का जमाना है पर्मेनेंट बस भाड़े के टट्टू ले आओ उनसे काम करवाओ मैं हिंदुस्तान के एक सर्वोतम यूनिवर्सिटी का ग्रैजुएट हूँ महीं मैंने पी एच डी की थी और वहीं दस साल से अधिक समय मैंने एक विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में फिजिक्स में बिताया था आज सिती यह है कि जहां आठ आठ दस दस लेक्षरार हुआ करते थे वहां दो बचे हैं और वो दो भी अगले साल रिटायर हो जाएंगे और नया फुल टाइम स्टाफ नहीं अपॉइंट हो रहा है सारा का सारा काम भाड़े पर लोगों को लेकर किया जा रहा है क्योंकि भाड़े पर लोगों को लेकर काम करवाना सस्ता पढ़ता है उसके लिए अंग्रेजी में एक बहुत बड़ा प्रिय वाक्य है कॉंट्रैक्ट मैं याद दिलाना चाहता हूँ मेरे भाईयों और बहनों आत्मिक जीवन जो है कॉंट्रैक्ट पे नहीं दिया जा सकता मेरा आपका जो आत्मिक जीवन है वो मुझे और आपको स्वयम जीना होगा और इसका अरण प्रभू के वचन को सिखाने का काम यदि हम सब कॉंट्रैक्टर को दे देते हैं तो काम नहीं होगा ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ मुझे याद है जब मैं MSC में पढ़ता था तब हमारी यूनिवर्सिटी जिस अती विशौल एरिया में बनी हुई यूनिवर्सिटी है पचासों एकड़ जमीन है उन्हें ने एक बार एक कॉंट्रैक्टर को पेड़ लगाने की जिम्मेदारी दी एक ने कहा प्रती पेड़ मैं आज से 40 साल पहले की बात कर रहा हूं चालीस नहीं आज से 45 साल पहले की बात कर रहा हूं तो उस समय के हिसाब से पैसा हिसाब लगाएं एक ने कहा कि 500 रुपे से कम नहीं 500 रुपे लगेंगे मतलब आज के हिसाब से 5000 रुपे लगेंगे मैं पेड लगा दूँगा और पूरी जिम्मेदारी लेता हूं कि पेड़ी दी सूख जाएगा तो उसको बदल दूँगा और जब तक पेड अपने स्वाइम पर निर्बर होने ना होने पाए तब तक मैं पेड की रखवाली करूँगा कई contractor थे उसमें से एक ने कहा कि मैं 50 रुपे में लगा दूँगा पेड कहां सूखते हैं मैं लगा दूँगा आप पानी से सिचाई कर लेना तो university ने उसको contract दिया जो 50 रुपे में पेड लगाने वाला था एक दिन में सेकडों पेड लगा के वो गायब हो गया उसने पहले contract में लिख दिया था कि एक बार जब वो contract पूरा कर लेता है पूरा पैसा देना होगा उसके बाद उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी तो एक अफसर गया शुरू से आखर तक सब जगह पेड़ी पेड़ लगे हैं हरे पेड़ लगे हुए हैं उसने सरक्टिफाई कर दिया contractor को पूरा पैसा मिल गया खेल खतम पैसा हजम contractor अपने रास्ते निकल गया हफते वर में सारे पेड़ सूख गये यूणिवर्सिटी ने फिर हर डिपार्टमेंट को जिम्मेदारी दी कि हर डिपार्टमेंट अपने अपने डिपार्टमेंट के आगे जो पेड़ लगे हैं उन उन पेड़ों का ख्याल रखे तो मैं तब तक MSC final में था मेरे प्रोफेसर ने कहा कि Johnson जरा जाके देखो कि इन पेड़ों के लिए क्या कर सकते हैं मैंने जाके देखा तो सर पीट लिया जिन पेड़ों को लगाने के लिए दो-दो फुट के गड़े खोदने हैं उनके लिए 6-6 इंच के गड़े खोदे गए और जो पेड़ लगाए गए उनमें से कई में तो जड़ी नहीं है फिर क्या हुआ फाइनली हम लोगों ने तो डिसाइड किया कि हमारे डिपार्टमेंट के सामने जितने पेड़ लगाए गए हैं उन गड़ों को श्रमदान के साथ हम विद्यारती लोग हो देंगे और लगाएंगे और श्रमदान करके हमने लगाया आज भी मैं जब अपनी यूनिवरसिटी जाता हूँ तो लह लहाते हुए पेड़ों को देखकर मुझे बड़ा गर्व महसूस होता है जब हम अपने आत्मिक जीवन में प्रभू के वचन के अध्यान के लिए स्वयम महनत करेंगे तो स्वयम महनत जिस दिन हम आरम करते हैं उससे पाँच साल बाद या दस साल बाद या बीस साल बाद जब हम उन लह लहाते हुए पेड़ों को देखेंगे तब हमारे जीवन में जो आनंद होगा उस आनंद का कोई अंत नहीं होगा मेरे जैसा व्यक्ति जिसने प्रभु के वचन का अध्यान गंबीर अध्यान 15 साल की उमर में किया आज लगबग बावन 53 साल के बाद मतला आदी शताबदी के बाद जब मुड़कर मैंने पिछले 50 साल में जो प्रभु के अध्यान के लिए जो बीज बोये प्रभु से जो फल मिला उसको मुड़कर देखता हूं तो यकीन नहीं होता है कि है प्रभु इस आधे आधी शताबदी में इतना अध्यान के लिए आपने मेरी मदद की जी हां प्रभु ने मदद की और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं मैं बाइबल स्कूल जा चुक नहीं है लेकिन आज भी मैं जब क्लासस के लिए तैयारी करता हूं तब पहले कमिंटरी नहीं खुलता पहले कंप्यूटर पर नहीं जाता पहला काम यह करता हूं कि पिछले पचास बावन सालों में मैंने जो नोट्स लिखे हैं उन नोट्स को तलाशता हूं पवित्रा आत्मा ने मुझे पिछली आदी शताब्दी हाफ सेंचुरी में इस विशे पर क्या प्रकाश दिया है पहले उसको कलेक करता हूं उसके बाद अनी चीजों को देखता हूं मेरे प्रिये भाई मेरी प्रिये बहन आज जो लोग प्रभु का वचन सुनने के लिए एकत्रित हुए हैं उन सबसे ये मेरा अनिरोध है कि प्रभु के वचन के अध्यान को गंभीरता से लें क्योंकि प्रभु ने अपने वचन को सरल भाषा में दिया है जिससे हमें से हर व्यक्ति उसको समझ सके याद रखें पिछली बार मैंने आपको याद दिलाया था इब्राइनी भाषा में जो पुराने नियम लिखा गया था वो आम जनता की इब्राइनी भाषा थी ना की साहित्य की इब्राइनी भाषा नया नियम जब लिखा गया था उसमें कम से कम चार प्रकार की युनानी भाषाएं थी लेकिन उन चारों में सबसे सरल जो युनानी भाषा है जिसे कोई ने ग्रीक कहा जाता है जिसका अनुवाद है common ग्रीक आम आदमी का ग्रीक प्रभु ने सरवेश्वर ने अपना वचन मन्ष को देने के लिए आम जनता की भाषा का उप्योग किया क्योंकि प्रभु चाते हैं कि आम जनता प्रभु के वचन को समझे और इसी लिए प्रभु ने अपने वचन को आम जनता की भाषा में दिया और आज 21 फी शताब्दी में भारत की सभी मुख्य भाषाओं में उपलब्ध है एक से अधिक अनुवाद उपलब्ध है मुबाइल पर उपलब्ध है कम्प्यूटर पर उपलब्ध है सवाल उपलब्धी का नहीं है सवाल इच्छा का है प्रभु के वचन का अध्यान दूसरों पर ना छोड़ दे सब कॉंट्राक्ट ना करें हाँ हर मंडली के लिए जरूरी है कि कुछ लोगों को बाहर से बुलाया जाए उसके पीछे कारण है कुछ लोगों ने कुछ विश्यों में विशेश अध्यान किया है और हो सकता है मंडली में कोई विएक्टी उस विशे में उतनी गहरी पहुँच नहीं रखता है ये बात अलग है लेकिन आजकल स्थिती ये है कि बहुत सारे brethren assemblies में संडे के दिन देख लेते हैं कि कौन को नाया है और कहीं से कोई एरा गहरा नत्थू गहरा यदि चर्च में मौजूद है तो जाके उसका गलाद आप देते हैं कि भहिया आज आपको संदेश देना है मैं चुकि एक traveling preacher हूँ तो सब जगह देखता हूँ कोई भी व्यक्ति चर्च में visitor के रूप में आ गया तो उसको गलाद आपके आगे ले आते हैं कि आज संदेश आपको देना है यह है subcontracting नहीं स्थानिय मंडली में स्थानिय मंडली के ही भाई लोग प्रभू के वचन का गंभीर अध्यान करें और मंडली के लोगों को क्रमबद तरीके से प्रभू का वचन सिखाएं उसके साथ साथ कुछ विशेश विश्यों को सिखाने के लिए किसी उल्टे सीदे एरे गेरे नप्थू गेरे को पकड़ के नहीं लेकिन जिस व्यक्ति के बारे में आपको पका यकीन है कि उस व्यक्ति की कुछ विश्यों में विशेश पैठ है उस व्यक्ति को बुलाईए उससे क्लास लगवाईए लेकिन इन सबकी जो प्रिष्ट भूमी है वो यह है कि हम में से हर व्यक्ति चाहे एल्डर हो या कॉमन विश्वासी हो हमें प्रभू के वच्छन का अध्यान गंभिरता से लेना चाहिए आज प्रभू ने ये जो मौका दिया उसके लिए मैं प्रभू का बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हो गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रो साहन देता है जै मसीह की